नमस्कार दोस्तों, मैं vikram Verma snake saver आप सबका अपने यूट्यूब चैनल पे तहे दिल से स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं जो चीज़ बताने वाला हूं वो शायद ही आपको पता हो, तो चलिए किसी का ज़्यादा टाइम ज़ाया नहीं करते हुए हम अपने टॉपिक की ओर चलते हैं। अगर आप अभी तक हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो नीचे दिए गए लाल बटन पर क्लिक करके हमारा यूट्यूब चैनल सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। तो आइए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि पूरे विश्व में सांपों की प्रजातियां 3000 से अधिक पाई जाती हैं, जिनमें से 600 सांप ही जहरीले होते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम लोग भारत के निवासी हैं, तो सबसे पहले हम लोग भारत के सभी सांपों के विषय में चर्चा करेंगे। दोस्तों, Bharat में सांपों की प्रजातियां 270 पाई जाती हैं, जिनमें से मात्र 50 ही जहरीले होते हैं और उनमें से भी जो अत्यधिक जहरीले होते हैं वो मात्र उनकी संख्या 15 है। और सबसे ज़्यादा Bharat के सबसे ज़्यादा जहरीले और घातक सांप मात्र 6 होते हैं। तो आइए दोस्तों, हम आज एक सांप को rescue कर रहे हैं और इसके बारे में आपको बताते हैं, जो कि बरसात के दिनों में यह सांप सबके घरों में ज़्यादा से ज़्यादा घुस आता है और ये सांप सबसे ज़्यादा देखने को भी मिलता है। दोस्तों, ये जो सांप है इसको checkred keelback snake कहते हैं। इसी सांप को वाटर स्नेक भी कहते हैं, इसी को पनिहा सांप भी कहते हैं और इसी को ढोड़िया सांप भी कहा जाता है। तो दोस्तों, ये सांप बिल्कुल ही जहरीला नहीं होता है, लेकिन काटता बहुत ही तेज़ी से है। इसके काटने पे कई सारे दांत इसके धंस जाते हैं और काफ़ी ज़्यादा मात्रा में ब्लड आने लगता है। ये काटता है, वहाँ का मांस नोच लेता है, क्योंकि इसके जो है कि लगभग सौ डेढ़ सौ इसके अंदर छोटे-छोटे दांत पाए जाते हैं, जो कि काफ़ी नोकीले होते हैं और इसका वार दोस्तों खाली नहीं जाता है और लोगों की मृत्यु डर से हो जाती है। इसके काटने पे भी कई लोग बेहोश मिल जाते हैं, बेहोशी हालत में मिलते हैं और हमने कई लोगों को ऐसा देखा है कि बेहोश हो रहे हैं। तो ऐसा साथियों, आप बिल्कुल जब भी सांप काटे किसी को तो आपको थोड़ा भी घबराना नहीं है। सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि आपको कौन सा सांप काटा है। जैसा कि मैंने बताया दोस्तों कि Bharat में 270 प्रजातियां हैं, तो ये कोई ज़रूरी नहीं है कि सभी सांप जहरीले ही हैं और आपको जो सांप काटा है वो जहरीला है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। सबसे पहले आप है जो है कि इस इन सब चीज़ों के विषय में नॉलेज गेन करिए और हमारे चैनल के साथ जुड़िए और अधिक से अधिक जानकारी प्राप्त करिए। दोस्तों, हमारे चैनल से जुड़ने का मतलब ये नहीं है कि सिर्फ आपके बा-, लिए ये चीज़ें बताई जा रही हैं। हो सकता है आपके दोस्त, मित्र, रिलेटिव किसी के साथ भी दोस्तों।
कभी भी घटना हो सकता है, इसलिए आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों में शेयर करें और कहीं भी सांप दिखाई देता है तो हमारे दिए गए नंबर पे कॉल करें और हमसे एक बार ज़रूर सलाह लें। साथियों, मैं आपको बता दूं कि यदि आप में से किसी को भी या कहीं भी किसी को बाइट होता है, स्नेक बाइट, तो आप जो है कि एक बार उस सांप का फ़ोटो हमको भेजेंगे तो मैं आपको बता दूंगा कि वो सांप जहरीला है कि नहीं। यहाँ पे दोस्तों देखिए, बच्चों को भी प्रशिक्षण मैं दे रहा हूँ ताकि उन सांपों को पहचान कर सकें।